Hello friends, welcome to our channel the value knowledge, जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट Knowledge लेके आते हैं जो आपको आपके पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ने में हेल्प करता है। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, और वो है आसमान की बिजली कितने Current के साथ नीचे गिरती है। तो दोस्तों, आपको पता ही होगा कि आसमान की बिजली, जिसे lightning या फिर thunderstorm भी कहा जाता है, और ये बनती है आसमान में मौजूद हुए पॉजिटिव और निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स की वजह से, जो कि एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो दोस्तों, अगर बिजली की बात करें तो वो तीन टाइप की होती है। एक तो होती है इंटर क्लाउड lightning, जो यानी दोस्तों आसमान में ही बनती है और वहीं पे ख़त्म हो जाती है। और दूसरी होती है दोस्तों क्लाउड टू क्लाउड lightning, जो यानी एक बादल से दूसरे बादल की तरफ जाते हैं और वहीं पे वो ख़त्म हो जाती है। और तीसरी होती है cloud to ground cloud to ground lightning, जो कि चालू होती है बादल जो कि चालू होती है बादल की तरफ से और ख़त्म होती है ग्राउंड की तरफ से, यानी ज़मीन की ओर। और ये सबसे घातक होती है। और इसकी वजह से आपने देखा होगा दोस्तों, बहुत सारी जीवित हानि होती है, बहुत सारे लोग मर जाते हैं, कहीं-कहीं तो जंगल भी खाक हो जाते हैं। तो इसके पीछे कारण यही है कि जब बादल में जो भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो ज़मीन के इलेक्ट्रॉन्स की तरफ आकर्षित होते हैं, और वो भी पानी के ड्रॉपलेट के थ्रू, यानी जब भी बारिश गिरती है और ये जो पानी के ड्रॉपलेट्स होते हैं ये नीचे जब जाते हैं तब इससे Current फ्लो होता है और ये जो है ज़मीन की ओर गिरती है। और आपने ये भी देखा होगा कि बहुत ज़्यादा टाइम पे ये जो बिजली होती है ये आवाज़ भी करती है, और ये आवाज़ होती है दोस्तों इसकी वजह से कि ये जो बिजली है इसके आजू-बाजू जो हवा होती है ये बहुत ज़्यादा मात्रा में एक्सपांड और कंप्रेस होती है, यानी ये समझ लो कि ये बहुत ज़्यादा में सिकुड़ती है, इसकी वजह से ये जो ज़बरदस्त आवाज़ होती है। और आपने देखा होगा ये आवाज़ इतनी ज़बरदस्त होती है कि इसकी वजह से हमारे कानों को भी डैमेज हो सकता है। तो यही इसके पीछे रीज़न है। और सबसे घातक ये जो बिजली होती है इसका अगर हम Current की बात करें तो वो हो सकता है तीस हज़ार एम्पियर तक। जी हाँ दोस्तों, तीस हज़ार एम्पियर तक। अगर हम कंपैरिजन करें कि हमारे घर में जो कलर Current फ्लो करता है इलेक्ट्रिक Current, वो सिर्फ होता है पंद्रह एम्पियर। तो आप कंपेयर कर सकते हो कि तीस हज़ार एम्पियर और पंद्रह एम्पियर में कितना बड़ा डिफरेंस है। तो ये तीस एम तीस हज़ार एम्पियर का जो Current फ्लो करती है बिजली, उसकी वजह से आपने देखा होगा बहुत सारे पेड़ एकदम खाक हो जाते हैं, और वो भी कुछ ही सेकंड में। कुछ कुछ टाइम तो बहुत सारे लोग हैं वो भी जल जाते हैं। और इसके पीछे यही रीज़न होता है क्योंकि ये जो Current है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है। और ये जो हमारे घर का जो इलेक्ट्रिक Current है आपने वो देखा होगा वो जब लगता है तो आदमी कभी जलता नहीं है, उसकी सिर्फ डेथ होती है क्योंकि वो Current सिर्फ फ्लो करता है, वो स्टैटिक Current होता है। लेकिन ये जो bijali ka current होता है दोस्तों, ये तो पूरा जला देता है, पूरे जंगल जला देता है, पूरे घर को भी जला देता है, बड़े बड़े पेड़ को जला देता है। तो इसके पीछे इंसान तो बहुत मामूली चीज़ है। तो यही सारे रीज़न है दोस्तों। अभी आपको अच्छे से पता चल गया होगा कि आसमान की बिजली जो है उसके कौन से कौन से टाइप्स होते हैं, ये कैसे पैदा होती है और ये कितना Current जो है वो फ्लो करती है, यानी कितने Current से ये नीचे गिरती है। तो ये सारा Knowledge आप अच्छे से याद करके रखो। और इसके अलावा हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारा ऐसा वैल्यूबल Knowledge शेयर किया है। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके टेक्नोलॉजी से लेके हेल्थ तक और जीके से लेके Current अफेयर्स तक बहुत सारी जानकारी देख सकते हो। और दोस्तों हमारी प्लेलिस्ट एक पूरा ज्ञान का भंडार है, आप इसे एक बार ज़रूर चेक कर लेना क्योंकि यहाँ पे आपको कोई ना कोई यूजफुल इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिल जाएगी। और दोस्तों हमारे videos देखते रहो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो जिससे आपको ऐसी वैल्यूबल इन्फॉर्मेशन घर बैठे मिलती रहेगी और वो भी एक ही चैनल से। तो ये वीडियो में बस इतना ही था, जल्दी मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग Knowledge के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।